नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और सब्जेक्ट रहेगा इस बार 1977 Meen Rashi Birth की बात करेंगे। गुरु के घर की राशि Meen राशि और 77 में प्लैनेट्स रहे कैसे, चार बड़े मेगा प्लैनेट्स की बात करेंगे, केतु, राहु, शनि और गुरु। ये चार प्लैनेट्स लंबे टाइम तक कुंडली में भ्रमण करते हैं। तो यहाँ जो बात करेंगे वो है Meen राशि की मून साइन चंद्र कुंडली से थोड़ा प्रकाश डालेंगे कि आपके पास्ट कैसा रहा और फ्यूचर कैसा रहेगा और प्रेजेंट कैसा चल रहा है। तो आपको ग्रहों के बारे में थोड़ी जानकारी मिलेगी, आपकी कुंडली के बारे में। पर्टिकुलर सब सही होगा ऐसा नहीं होता है, ये खाली एक अंदाजन है, क्योंकि हमारे पास खाली चार ही प्लैनेट्स हैं। पूरी कुंडली हमारे पास किसी भी व्यक्ति पर्सन की नहीं है। पर्टिकुलर एक व्यक्ति को लेकर बात करनी हो तो उसमें पूरा प्रिडिक्शन अपने सही तक जा सकते हैं, लेकिन यहाँ एक मास Meen राशि 1977 की बात कर रहे हैं तो उसमें खाली चार ही प्लैनेट्स को देख के सब खाली प्रकाश डालते हैं। तो यहाँ देखिए, पहले चलेगा जनवरी एंड तक, 77 में जनवरी एंड तक केतु और गुरु यहाँ बैठे थे दोनों साथ में, और जनवरी और फरवरी के आसपास गुरु यहाँ वृषभ राशि में आ गए थे। तो यहाँ मेष राशि में गुरु के साथ केतु बैठा है, तो ये बन जाता है एक बहुत बड़ा दुर्योग। आपकी राशि का स्वामी, पहले मैं यहाँ से ये निकाल देता हूँ तो आपको आइडिया आएगा। राहु भी चेंज हो रहा है, राहु चेंज होगा फर्स्ट मई को, लेकिन उसके बारे में बाद में बात करेंगे। पहले गुरु की बात करेंगे। तो गुरु आपकी राशि का और कर्म स्थान का लॉर्ड है। तो ऐसे व्यक्ति पर्सन जो रहते हैं वो गुरु केतु के साथ बैठने से या बहुत आध्यात्मिक लेवल पर बहुत बड़ा लेवल पे जाते हैं, स्पिरिचुअली बहुत स्ट्रांग होते हैं, उनकी जो कल्पना शक्ति है, उनकी जो विचार शक्ति है वो बहुत लोगों से अलग रहेगी। लेकिन ये गुरु केतु के साथ एक अवस्था होती है, तब तक गुरु केतु सही फल देने नहीं देता केतु उसको, चाहे वो कितना भी अच्छा क्यों ना बैठो, कितने कितने भी दूसरे प्लैनेट्स अच्छे स्ट्रांग क्यों ना हो, लेकिन यहाँ गुरु के साथ केतु बैठ के अगर उसकी दशा, अंतर्दशा, गोचर ये सब सही चल रहा है तो आपको कम उम्र में आपको टॉप पे ला देगा। लेकिन अगर आपकी उम्र की अवस्था नहीं है और दशा, अंतर्दशा, गोचर सही नहीं है चला अभी तक, तो आपको ये खींच के लेके जाएगा 42, 45, 46 तक। तब तक आपकी जो अंदर की क्षमता है, आपकी जो क्वालिटी है वो बाहर नहीं आएगी। तो ऐसी कुंडलियों में व्यक्ति को पूरा एक निचोड़ जैसा दिया जाता है। बहुत ही संघर्ष रहता है जीवन में, सब तकलीफ़ें रहती है, कौटुंबिक प्रॉब्लम रहते हैं, वाद विवाद रहते हैं, माता पिता से अनबन रहती है या कम उम्र में माता पिता पिता का साया हाथ से चला जाता है, खास करके पिता की बात कर रहे हैं। तो ऐसे गुरु केतु के साथ बैठने से मैंने जैसे बताया आपको कि आपकी क्षमता बाहर आने नहीं देगा। आपके अंदर जो क्वालिटी है, आपके अंदर जो आप जो जानकारी रखते हो, आपके अंदर जो भगवान ने कुछ दे के भेजा है इस दुनिया के अंदर, वो बाहर आने नहीं देगा। उसके लिए आपको टाइम लगेगा। फिर बात होगी यहाँ अष्टम राहु की। अष्टम राहु क्या है? शादीशुदा ज़िंदगी में भी यहाँ मतभेद मनभेद खड़े करता है। तो यहाँ का राहु इतना इच्छनीय नहीं है, वो भी तुला राशि का है, क्योंकि यहाँ Meen Rashi के अंदर तुला राशि अष्टम राशि गिनी जाती है और वहाँ जब राहु बैठ जाते हैं तो कौटुंबिक वाद विवाद देते हैं, सास ससुर से ससुराल से वाद विवाद देते हैं, माता पिता से वाद विवाद देते हैं, घर में भाई बहन से मतभेद मनभेद रहते हैं, शादी होती नहीं है, हो भी जाती है तो उसमें क्वेरीज आती है, उसमें भी सब न कुछ न कुछ समस्या रहती है। तो ये थोड़ा पॉइंट यहाँ इस टाइप का बन सकता है। ये बात हो गई, मैंने जैसे बताया कि जनवरी से फरवरी के आसपास की। अब यहाँ बात करेंगे तो गुरु यहाँ इसमें से इसमें चला जाएगा, वृषभ राशि से, मेष राशि में से निकलकर वृषभ में जाएगा और वृषभ में जाके गुरु यहाँ खुद शुक्र की राशि है, तो शुक्र की राशि में गुरु यहाँ ऐसे इतने फेवरेबल नहीं गिने जाते हैं, क्योंकि वो अपने दुश्मन की राशि है। शुक्र की राशि मतलब अपने जो दुश्मन है, ये देवताओं के गुरु है और शुक्र जो है वो दानवों के गुरु है। तो यहाँ शुक्र की राशि में बैठ के गुरु, फिर ये आपकी जो राशि है उसके हिसाब से आपके अंदर सब गुणधर्म गुरु के होने चाहिए। लेकिन जब लग्नेश ही इधर वृषभ में बैठ जाएगा शुक्र की राशि में, तो ऐसे व्यक्ति बहुत सारे फील्ड में देखे गए, जैसे कि बॉलीवुड जगत है, टॉलीवुड जगत है, या जो भी शुक्र से रखते रिलेटेड जो काम है, खाना पीना, बेवरेजेस है, फूड है, फिर क्रोकरी है, फिर एंटिक्स चीज़ें हैं, फिर अपना ये पकड़ लीजिए आपका कॉस्मेटिक्स एंड कपड़े का काम है, हीरा है, डायमंड है, तो ये सब चीज़ों में फिर व्यक्ति को लेके जाता है। लेकिन दूसरे अगर ग्रह पावरफुल है, प्लैनेट्स मजबूत है, तो ये गुरु आपको अच्छा फल देगा। आपकी कुंडली कैसी है, एसेंडेंट कैसा है, सब इसके ऊपर निर्भर करेगा। ये खाली एक हाइलाइट्स है, हम सही ही है, हम ये ही है, हम ऐसा नहीं बोलते, क्योंकि ये खाली एक प्रकाश डाल रहे हैं कुंडली के ऊपर। उस टाइम में इस टाइप का ग्रह चल रहा है तो ऐसे संजोग बनने चाहिए।
तो ये हो गई बात गुरु की। तो ऐसा गुरु एक अच्छी पत्नी देता है, एक अच्छा लाइफ पार्टनर देता है। आप जेंडर कोई भी हो तो यहाँ एक अच्छा आपको लाइफ पार्टनर मिलेगा, बिजनेस पार्टनर मिलेगा। और ये गुरु खुद भाग्य स्थान को भी देख रहा है, क्योंकि वो आपकी राशि का लॉर्ड है और राशि का लॉर्ड है और कर्म स्थान का लॉर्ड होके वो यहाँ थर्ड हाउस में बैठा है। तो ऐसे व्यक्ति पर्सन ज़्यादातर मार्केटिंग लाइन में रहते हैं, घूमने का काम करते हैं, घूम फिर के जो भी काम रहते हैं उसमें ज़्यादातर पाए गए हैं। तो यहाँ जो भी थर्ड हाउस में गुरु है वो गुरु भाग्यस्थान को और इलेवेंथ हाउस को भी देख रहा है। तो यहाँ ये भी एक अच्छा पॉइंट है, जब इलेवेंथ हाउस को गुरु देखता है तो उसकी क्षमता बढ़ जाती है प्रॉफिट की, अर्निंग की, कैपेसिटी की। जो आप कमाई करोगे वो धीरे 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 आपका लेवल जैसे जैसे आपकी उम्र होगी वैसे वैसे यहाँ बढ़ता हुआ नजर आएगा। अभी बात करेंगे शनि की, लेकिन उससे पहले बात करेंगे यहाँ फर्स्ट में में राहु चेंज होने होगा, मतलब हो गया है। फर्स्ट में राहु चेंज होके कन्या राशि में आएगा यहाँ, और केतु आएगा Meen Rashi में। ये केतु और ये रहा राहु। देखिए यहाँ केतु आपके चंद्र के साथ बैठ गया है और वो भी आपकी बॉडी के ऊपर। तो ये केतु मैंने जैसे बोला बहुत सारे आध्यात्मिक लेवल पे जो गुरु रहते हैं, बहुत सारे संत रहते हैं, या बहुत ही स्पिरिचुअली आदमी स्ट्रांग रहता है, या कोई भी पूजा पाठ से लगती चीज़ों के अंदर कर्मकांडी ब्राह्मण से लेकर जो बहुत बड़े बुक सेलर है, जो खाली ये सब स्पिरिचुअली वाली सब चीज़ें रखते हैं, उस टाइप के लेवल का काम आपको ये गुरु दे सकता है। या बहुत बड़े आप वक्ता बन सकते हो, बहुत बड़े आपके लेवल समझो बहुत ऊपर तक हो सकता है जब चंद्र केतु के साथ बैठता है। और ऐसे चीज़ फाइनेंस के अंदर भी आप कोई बहुत बड़ा नाम कमा सकते हो, या कोई टीचिंग लाइन के अंदर आप बहुत बड़ा काम नाम दाम कमा सकते हो। और आप आपके जो भी क्षेत्र हैं, जैसे करके कि आपने कोई भी फील्ड में आप दूसरे भी ग्रह आपके कैसे उसके ऊपर, लेकिन आपका जो समय आने पे आपका जो नाम होगा वो थोड़ा सबसे अलग तरीके से होगा, सबसे ऊंचे लेवल पे आपका नाम दाम आपका काम होगा। ये केतु एक ऐसा पॉइंट देता है। लेकिन यहाँ राहु बैठने से थोड़ा यहाँ माइनस पॉइंट बन जाता है। तो माइनस पॉइंट में जैसे बोले, हालांकि गुरु यहाँ देख रहा है, लेकिन फिर भी एक बार का आपको लव मैरिज करा सकता है, अदर कास्ट में आपकी शादी हो सकती है। और शादी देखो इसके ऊपर फिर दूसरे प्लैनेट्स देखने पड़ेंगे, ये खाली हाईलाइट्स है। लव मैरिज हो सकती है, अदर कास्ट में जा सकते हो, विधर्मी में भी जा सकते हो। आप समझ लो आप हिंदू हो तो मुस्लिम युवती से भी आपकी शादी हो सकती है, आप मुस्लिम हो तो हिंदू से कर सकते हैं, आप क्रिश्चियन हो तो भी हिंदू से कर सकते हैं। ऐसे यहाँ पात्र आपको जीवन में दे सकता है। लेकिन दूसरे दशा, अंतरदशा, गोचर खराब है, दूसरे प्लैनेट्स भी खराब है, तो आपको बदनामी भी ये राहु दे सकता है, अपयश भी दे सकता है। पात्र को लेकर आप जिस जहाँ शादी किए है उस पर्टिकुलर चीज़ को लेकर आपको बदनामी, अपयश भी यहाँ मिल सकता है, क्योंकि यहाँ राहु कन्या राशि का है, लेकिन वो कहीं ना कहीं वो अपना काम करता है। तो जैसे मैंने बताया, तो ऐसे व्यक्ति पर्सन की जो पर्सनालिटी रहती है वो थोड़ी अलग रहती है, उनकी हाइट ज़्यादा रहती है या फिर एकदम शॉर्ट रहते हैं। तो राहु जब सप्तम हाउस में बैठता है, लेकिन वो यहाँ ऊंच का है, तो आपको जीवन पात्र भी ऐसा मिलेगा। अगर आपके दूसरे स्ट्रॉन्ग प्लैनेट्स है तो उनके आने से भी आपके जीवन में बहुत बड़ी तरक्की हो सकती है, बहुत बड़ा आपको इजाफा मिल सकता है। ऐसे व्यक्ति पर्सन बाहर विदेश में अगर जाके बसते हैं तो बहुत कुंडली उनकी स्ट्रांग बन जाती है और विदेश में आप जाके स्टेबल होते हैं या पढ़ाई करते हो या बिजनेस करते हो, तो ऐसी कुंडली वाले लोग बहुत ही सक्सेस हमने देखे हैं और हमने पाए हैं। तो ये एक पॉइंट यहाँ बनता है। अभी लास्ट बात करेंगे शनि के बारे में। तो यहाँ शनि, मैंने जैसे बोला कि शनि की वापस तीसरी नज़र सप्तम स्थान के ऊपर भी पड़ रही है, तो 100% अभी आपको यहाँ कुछ न कुछ तो वो प्रॉब्लम देगा, पार्टनर रिलेटेड या बिजनेस पार्टनर या लाइफ पार्टनर। लाइफ पार्टनर आपके साथ 10 साल 15 साल जीवन गुजार के फिर उसमें आपके साथ कुछ न कुछ समस्या खड़ी कर सकता है, या शादी होके या एंगेजमेंट होके उसमें डिवोर्स करा सकता है, आपको सेपरेट कर सकता है, या आप लिव इन रिलेशन में आप रह सकते हो। लंबे टाइम तक कोई लव अफेयर आपका चलता है, फिर बाद में वो ब्रेकअप हो जाता है। पंद्रह पंद्रह दस दस बीस बीस साल तक अफेयर चलते हैं लोगों के, फिर जैसे शादी करते तो वो तुरंत ही वो टूट जाता है, रिश्ता डाइवोर्स हो जाता है। आप सोचिए, ऐसे हमारे पास बहुत किस्से, पंद्रह साल तक अफेयर चलता है और पंद्रह साल के बाद वो जैसे शादी करते हैं, जैसे शादी किया फिर उनका एक साल दो साल मैक्सिमम तीन साल के अंदर डिवोर्स हो जाता है। अभी पंद्रह साल तक अफेयर कैसे चला? सातवीं आठवीं कक्षा में रहते हैं तब से उनका अफेयर क्रश या लव चलता है, लेकिन जब वो शादी करते हैं और जब शादी करके वो एक दूसरे के ऐसे दुश्मन बन जाते हैं कि आप बोले यार आप पंद्रह साल से एक दूसरे को जानते हो, रिलेशन में हो, तो फिर अभी एक दूसरे का मुंह भी नहीं देखना चाहते। तो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं प्लैनेट्स। बहुत सी कुंडलियाँ ऐसी रहती है जिसको हम बोलते हैं कि भाई तेरा यहाँ रिलेशन लव तक ठीक है, अगर तुम शादी करोगे तो आपकी शादी नहीं चलेगी, अगर आप लिव इन रिलेशन में रहोगे तो वो शादी चलेगी, लेकिन शादी नाम आपने जोड़ा, आपने रजिस्टर कराया, आपने साथ फेरे लिए, तो आपका रिश्ता हंड्रेड परसेंट टूटेगा।
तो ये सब एनालिसिस होता है कुंडली के हिसाब से, कुंडली के ग्रहों के हिसाब से। इसलिए यहाँ 1977 की बात हुई है। वापस शनि यहाँ अपने घर को देख रहा है, इलेवेंथ हाउस को, वो बराबर है, वो ठीक है, लेकिन जब यहाँ देखता है टेंथ नज़र से, तो वो नीच की नज़र से शनि देखता है, तो यहाँ रुपयों के लिए आपको बहुत परेशानी देखनी पड़ती है। कौटुंबिक वाद विवाद आपके पीछे पड़ जाते हैं, संतान से भी आपको समस्या फेस करने को मिल सकती है। संतान आपके कहे में नहीं रहेगी या संतान से कुछ न कुछ आपकी अनबन बनती रहेगी, उनसे आपको इतनी परेशानियां होगी कि आप थक जाओगे। कौटुंबिक वाद विवाद, पैसों से लगती चीज़ों में बैंकरप्ट हो सकते हैं ऐसे व्यक्ति पर्सन, और बहुत बड़ी बदनामी रुपयों से लगती चीज़ों में आपको यहाँ मिल सकती है। ये थोड़ा हमने एनालिसिस किया है, ये कोई हंड्रेड परसेंट सही ऐसा नहीं है, ये खाली एक प्रकाश डाला है ग्रहों की और आपकी 77 की बातों, मतलब जितने भी बर्थ है उनके ऊपर। अच्छे रहो, बढ़िया रहो, खुश रहो, ऐसे और क्यों लेके आऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार।